तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं एक और Indonesian horror मूवी को जिसका नाम है Ghibah. ये मूवी 2021 में रिलीज हुई थी और इस मूवी के डायरेक्टर हैं मॉन्टी टीवा। मूवी का जो कॉन्सेप्ट है वो थोड़ा सा डिफरेंट है। यहाँ पर जिन्स वगैरह आपको दिखने वाले हैं, वो भी some specific kind of jinns, जिसको देखकर आपको मजा आएगा एंड उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो और मूवी पसंद आएगी। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। तो भाई मूवी की स्टार्टिंग में हम देखते हैं कॉलेज कैंपस में कुछ स्टूडेंट्स को जो कि अपने कॉलेज में मैगजीन के टॉपिक्स पर डिस्कशन कर रहे थे। वो लोग अलग अलग स्टोरीज और आर्टिकल्स के बारे में डिस्कस करते हैं। बात करें कैरेक्टर्स के बारे में तो सबसे पहले यहाँ पर आर्गा है जो कि इन सबका चीफ एडिटर है। उसके बाद में Firly, योला, रेनो और उल्फा होते हैं जो कि अपने अपने टॉपिक्स पर डिस्कशन कर रहे होते हैं। अब इनकी टीम की एक और मेंबर होती है जिसका नाम होता है ओक्टा, जो कि 12-13 दिन से सिक लीव पर होती है और कॉलेज नहीं आ रही होती। ओक्टा एक स्टोरी पर काम कर रही थी जिसमें एक प्रोफेसर का एक स्टूडेंट के साथ में अफेयर था और योला उस स्टोरी को पब्लिश करने का बोलती है, जिस पर आर्गा इस चीज के लिए मना कर देता है जिससे उस लड़की की बदनामी हो जाती। अब रेनो यहाँ पर सबके लिए खाना मंगाता है और खाना आता है जो कि नॉनवेज था और वो खाना Firly नहीं खा सकती थी क्योंकि वो प्योर वेजिटेरियन थी, इसलिए आर्गा रेनो पर थोड़ा गुस्सा करता है कि उसको Firly का ध्यान रखना चाहिए था। कुछ देर के बाद में सब लोग अपने घर चले जाते हैं और आर्गा बाहर आकर Firly से थोड़ी बात करता है कि वो उसके साथ में स्टोरी कवर करने के लिए चले, जिस पर Firly बोलती है कि उसको अपने डैड को हॉस्पिटल लेकर जाना है। और यहाँ पर हम ये भी समझ पाते हैं कि आर्गा Firly को पसंद करता है। अब Firly और उल्फा उल्फा के पीजी पर आते हैं जहां पर ओक्टा भी रहती थी और यहां पर पीजी ओनर्स उन दोनों को बताते हैं कि ओक्टा अपने रूम में बंद है और वो काफी टाइम से चिल्ला रही है। Firly अब रूम को ओपन करने की कोशिश करती है जो कि ओपन नहीं होता और कुछ ही देर के बाद में वो अपने आप ही ओपन हो जाता है और Firly अंदर जाती है। अंदर जाकर Firly देखती है तो रूम बहुत ही ज्यादा ठंडा था। ओक्टा वहीं पर डरी हुई रूम के एक कोने में बैठी हुई थी और वो Firly से ये बोलती है कि एक औरत उसको यहाँ पर हर जगह दिखाई देती है। ओक्टा टेबल पर रखे हुए एनवलप को पॉइंट करते हुए ये बोलती है कि ये एनवलप आर्गा के पास ले जाओ और इससे ही सब कुछ हो रहा है। अब Firly यहाँ पर उस एनवलप के अंदर प्रोफेसर और स्टूडेंट वाली स्टोरी के बारे में पूछती है तो ओक्टा और भी ज्यादा डरते हुए बोलती है कि Firly ये बातें यहाँ पर ना करे और Firly उस एनवलप को लेकर वहां से चली जाती है। अब सीन शिफ्ट होता है और हम एक मस्जिद को देखते हैं जहां पर उस्ताद जी लोगों को ग्रीट करते हुए कुछ बातें बता रहे थे और वहां पर Firly और उल्फा भी आई हुई थी क्योंकि ये ईद का दिन था। अब उस्ताद जी सब लोगों से कुछ बातें भी करते हैं। यहाँ पर लोग अपनी बात करते हुए अलग अलग चीजों की और लोगों की बात करते हैं और उनके बारे में बोलते हैं कि वो ऐसा है या फिर वैसा है और वो लोग अपने हिसाब से ही सुनी सुनाई बातों को बोल रहे थे। अब तभी हम उनके पास में उड़ते हुए एक हल्के से व्हाइट स्मोक को देख पाते हैं जो कि उनके अंदर चला जाता है। अब Firly यहाँ से अपने घर वापस आती है और अपने पेरेंट्स से बात करने लगती है और उसको आज अपने डैड को हॉस्पिटल लेकर जाना था। तभी वहां पर योला का कॉल आता है और योला Firly से ये बोलती है कि उसकी तबीयत खराब है तो वो उसकी जगह स्टोरी कवर करने चली जाए, जिस पर यहाँ पर Firly मना करती है ये कहते हुए कि ये काम तो योला का है और दूसरा ये कि Firly को अपने डैड को हॉस्पिटल लेकर जाना है। अब योला यहाँ पर Firly से काफी रिक्वेस्ट करने लगती है।
जिसके बाद में उसके पेरेंट्स भी उसको ये बोलते हैं कि वो आज रहने दे और यहाँ पर उसके डैड को उसकी मदर हॉस्पिटल लेकर चली जाएगी। वो ये भी कहते हैं कि Firly यहाँ पर योला की जगह पर चली जाए और उसकी हेल्प कर दे, जिस पर ना चाहते हुए भी Firly मान जाती है। अब अगले सीन में यहाँ पर Firly आर्गा और उल्फा के साथ मस्जिद में होती है, जहाँ पर वो गोट सेक्रीफाइस को लेकर स्टोरी कवर करने के लिए गए हुए थे। आर्गा वहाँ के लोगों से बात करता है और Firly फोटोज निकालने लगती है और यहाँ पर गोट सेक्रीफाइस हो रहा था और Firly यहाँ पर प्योर वेजिटेरियन होती है तो उसको काफी दिक्कत होती है। उल्फा Firly को अपने फोन पर योला की फोटो दिखाती है, जिसमें योला ने अपनी पिक्चर पोस्ट करी थी, वो भी सोशल मीडिया पर, और वो किसी होटल में थी जहां पर Firly को गुस्सा आता है कि योला ने उससे बीमारी का नाटक करा और वो होटल में अपने बॉयफ्रेंड के साथ में एंजॉय कर रही है। Firly उल्फा से योला के बारे में ऐसी बातें बोलती है और अब हम उसके आसपास भी उसी स्मोक को उड़ता हुआ देखते हैं जो कि Firly के अंदर चला जाता है और Firly को थोड़ा सा चक्कर आ जाते हैं। Firly अब वॉशरूम में जाने लगती है, तभी एक गोट के सेक्रीफाइस से उसके ऊपर ब्लड आ जाता है और वो पूरी तरह ब्लड से गंदी हो जाती है, जिससे कि वो परेशान होती है और वॉशरूम की तरफ भागती है। अब वॉशरूम में खुद को साफ करते टाइम Firly को एक बहुत ही भयानक विजन आता है, जिसमें कि वो अपने ही चेहरे की स्किन को निकाल रही होती है, बट ये सिर्फ एक विजन था जिससे कि वो बहुत ही ज्यादा डर जाती है। अब वॉशरूम के अंदर से Firly को कुछ अजीब सी आवाजें आने लगती है और वो चेक करती है तो वहां पर कोई भी नहीं था, जिससे कि वो और भी ज्यादा डर कर वहां से भाग जाती है। अब सीन शिफ्ट होता है और हम ओक्टा को देखते हैं उसके घर पर नमाज अदा करते हुए, और तभी उसको वही ओल्ड लेडी हॉन्ट करने लगती है। ओक्टा इससे बहुत ही ज्यादा डर जाती है और वो ओल्ड लेडी उसको पजेस कर लेती है। ओक्टा अब रूम से बाहर जाती है और पीजी ओनर उमी और डीना को परेशान करने लगती है और उमी समझ जाती है कि ओक्टा पोजेशन में है और उमी की आंखें अब अचानक से ही वाइट हो जाती हैं और वो ओक्टा को बेहोश कर देती है। उमी अब ओक्टा को उसके रूम के अंदर लिटा देती है और ओक्टा का रूम बहुत ही ज्यादा स्मेल कर रहा था। अब उमी अपने हस्बैंड मैंग से बोलती है कि वो बहुत सालों बाद अपनी पावर्स का यूज कर रही है, जिसका मतलब ये है कि कोई डेंजर उन पर आने वाला है। उमी सबको रूम से बाहर भेज देती है और अब वो ओक्टा के सामने दुआएं करने लगती है और तभी उसकी आंखें व्हाइट हो जाती हैं। अब बाहर यहाँ पर मैंग डीना को उमी के बारे में बताता है कि उमी असल में मातारम डायनेस्टी की है और उसके पास में कुछ पावर्स हैं जो कि उसके वंश को यहाँ पर जिन से मिली थी। अब जिन्स के खुद के यहाँ पर काम होते हैं जिसके अंदर वो इंसानों की हेल्प करते हैं और कुछ जिन तो अच्छे होते हैं लेकिन कुछ जिन यहाँ पर बहुत ही खराब होते हैं जो कि सिर्फ तबाही चाहते हैं। मीनवाइल अंदर उमी की आंखें वाइट होती हैं और अब वो पजेस्ड ओक्टा से उसका नाम पूछते हैं कि वो कौन है और असल में यहाँ पर वो कोई और नहीं बल्कि इफ्रित जिन होता है जो कि एक ओल्ड लेडी के रूप में था। इफ्रित जिन यहाँ पर उमी को हॉन्ट करने लगता है और उसकी जीभ भी किसी सांप के जैसी थी। अब उमी यहाँ पर अपनी दुआएं जारी रखती है और इफ्रित जिन ये बोलता है कि उस पर इसका कोई भी असर नहीं होगा क्योंकि वो उमी से बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। उमी यहाँ पर इफ्रित जिन को दूर करने की कोशिश करती है लेकिन इसको कोई भी असर नहीं होता और वो उमी पर अटैक करता है। कुछ देर के बाद में जब मैंग अंदर आता है तो सारा रूम तहस नहस हो चुका था, लेकिन उमी ने ओक्टा को सुला दिया था और अभी के लिए इफ्रित जिन को रोक दिया था।
अब अगले सीन में Firly के पेरेंट्स घर पर आते हैं, जहां पर उसकी मदर का छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था और उनको थोड़ी सी चोट आ गई थी, जिससे कि Firly को बहुत ही बुरा लगता है और वो योला पर गुस्सा करने लगती है और उसके बारे में बातें बोलने लगती है, जिस पर उसके पेरेंट्स उसको समझाते हैं। अब रात को Firly ओक्टा के पीजी पर जाती है, जहां पर वो ये देखती है कि ओक्टा के फादर उसको अपने साथ में लेकर जा रहे हैं, क्योंकि अब ओक्टा की कंडीशन ठीक नहीं थी, वो मेंटली स्टेबल नहीं थी और वो बहुत ही ज्यादा डरी हुई थी। अब ओक्टा के जाने के बाद में Firly, उल्फा और डीना को उमी कुछ बातें बताने लगती है, बट वो सारी बात नहीं बताती और उन तीनों को दुआएं और प्रेयर्स टाइम टू टाइम करने का बोलती है फॉर their safety. हालांकि अभी ये बात उन लड़कियों को और हमको समझ नहीं आती कि यहाँ पर चल क्या रहा है और असल चीजों के बारे में हम आगे बात करेंगे। खैर उमी यहाँ पर उनको ज्यादा कुछ नहीं बताती, बस उनको यही बोलती है कि वो लोग प्रेयर्स करते रहें और अच्छे से काम करें। अब लड़कियां वहां से चली जाती हैं और मैंग उमी से पूछता है कि उसने रियल बात क्यों नहीं बताई, जिस पर उमी ये बोलती है कि लड़कियों के लिए सच जाना जरूरी नहीं है, बस वो प्रेयर्स करती रहें यही जरूरी है। खैर अगली सुबह Firly कॉलेज जाती है, जहां पर उसको योला मिलती है। Firly योला पर पहले से ही बहुत ही ज्यादा गुस्सा थी, तो वो उसके साथ झगड़ा करने लगती है कि योला Firly को यूज करती है और उसकी वजह से ही वो अपने डैड के साथ में नहीं जा पाई और उसकी मॉम का एक्सीडेंट हो गया। योला और Firly की बहस यहाँ पर बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है और अब Firly पूरे कॉलेज के सामने योला से ये बोलती है कि योला ईद वाले दिन दुआएं करने के बजाय होटल्स में घूम रही थी अपने बॉयफ्रेंड के साथ में। हालांकि ये बात सुनकर योला को काफी अजीब लगता है, जैसे कि उसको ये बात पता ही ना हो। योला Firly पर गुस्सा होती है और Firly भी उससे लड़कर वहां से चली जाती है। बट अब योला को सभी कॉलेज के स्टूडेंट्स अलग नजर से देख रहे थे और योला की इमेज डैमेज हो चुकी थी। योला यहाँ पर रोते हुए मीटिंग रूम में चली जाती है, जहाँ पर रेनो आता है और वो योला के रोने का रीजन पूछता है और योला उसको सब कुछ बताती है, जिस पर रेनो उसको समझाता है कि Firly के इंटेंशंस बुरे नहीं होंगे। रेनो योला को शांत करता है और योला उससे Firly के बारे में बुराई करने लगती है कि Firly रेनो को पसंद नहीं करती और उसके अंदर काफी ईगो है और उसने आर्गा के सामने रेनो को गलत साबित कर दिया था और आर्गा ने रेनो पर गुस्सा भी किया था। अब रेनो को यहाँ पर थोड़ा सा बुरा तो लगता है और वो ओक्टा की प्रोफेसर स्टूडेंट वाली अफेयर की स्टोरी योला को देकर वहां से चला जाता है। योला अब वो स्टोरी पढ़ने लगती है और अब हम उसके पीछे भी उड़ते हुए उस धुएं को देख पाते हैं जो कि अब योला के अंदर चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं Firly को जो कि अपनी क्लास में पढ़ रही होती है और उसको बार बार किसी के बुलाने की आवाज आने लगती है, जिससे कि वो डिस्ट्रैक्ट होकर पीछे देखने लगती है और बाकी लोगों से पूछती है तो सब लोग ये बताते हैं कि किसी ने भी उसको नहीं बुलाया है। अब क्लास के प्रोफेसर यहाँ पर सभी बच्चों को कुछ बातें बताने लगते हैं कि किसी के बारे में गॉसिप करना या फिर बातें करना गलत बात होती है, या फिर ऐसी बुराई करना जिससे कि उस पर्सन को नुकसान हो, ये एक बहुत ही बड़ा खतरनाक पाप होता है जिसकी कोई भी माफी नहीं होती। Firly को ये अजीब लगता है कि उसके स्टैटिस्टिक्स के प्रोफेसर ये बातें क्यों बता रहे हैं और वो पूछती है तो प्रोफेसर ये बोलते हैं कि Firly क्लास डिस्टर्ब कर रही है, इसलिए उन्होंने ऐसा बोला। Firly अब तभी क्लास से बाहर आती है और उसको उल्फा और डीना मिलती हैं जो उससे ये बोलती है कि वो लोग उसको कब से कॉल कर रही थी, बट Firly कॉल आंसर ही नहीं कर रही है। Firly को ये अजीब लगता है और वो बोलती है कि वो साथ में ही तो थे क्लास के अंदर, जिस पर वो बोलती है कि Firly अजीब बातें क्यों कर रही है।
Firly अब अपना फ़ोन चेक करने लगती है तो उसका फ़ोन उसकी क्लास में ही रह गया था और वो वापस अंदर जाती है तो शॉकिंगली क्लास अबेंडेंट थी, यानी कि वहाँ पर कोई भी नहीं था। ये देखकर उसको काफ़ी शौक लगता है। अब जैसे ही वो पलट कर देखती है तो उल्फा और डीना भी गायब हो जाती हैं और पूरे हॉलवे में कोई भी नहीं था। Firly अपना फ़ोन लेने अंदर जाती है और फ़ोन उठाती है तो फ़ोन पर उसको इफ्रित जिन दिखाई देता है, वो भी ओल्ड लेडी के रूप में। और वो इससे डर जाती है कि तभी उल्फा का कॉल आता है और वो Firly को बोलती है कि वो मैगजीन रूम में उसका इंतज़ार कर रहे हैं। Firly अब तभी मैगजीन रूम में जाती है जहाँ पर आर्गा और योला की बात चल रही थी, जहाँ पर योला ये सजेस्ट करती है कि उनको उस प्रोफेसर और स्टूडेंट वाली स्टोरी को पब्लिश कर देना चाहिए, जिस पर आर्गा बोलता है कि ऐसा करना सही नहीं होगा, क्योंकि वो स्टूडेंट प्रेग्नेंट हो गई थी और लोगों को अगर उसके बारे में पता चल गया तो उस लड़की की इमेज खराब हो जाएगी। अब तभी आर्गा एक नई स्टोरी को सजेस्ट करता है कि वुहान के अंदर सी नाइनटीन वायरस फैलने की जो मुख्य वजह थी वो अनकॉमन इलीगल मीट है और आर्गा को खबर मिली है कि इंडोनेशियन मार्केट में भी ऐसा ही मीट मिलता है और उसके लिए वो स्टोरी कवर करेंगे और उसके लिए जाएँगे। आर्गा यहाँ पर सबसे पूछता है, लेकिन सभी लोग मोस्टली बिज़ी थे, इसलिए वो Firly को साथ में ले जाने के लिए बोलता है। तो पहले तो वो मना करती है क्योंकि वो वेजिटेरियन थी और वो एनिमल क्रुएल्टी को नहीं देख सकती थी, लेकिन आर्गा उसको अपने साथ चलने के लिए मना ही लेता है। अब रात को योला अपने घर पर होती है और वो स्टूडेंट और स्टूडेंट के अफेयर की स्टोरी को पब्लिश कर देती है, जिसमें कि वो Firly से बदला लेने के लिए उसका नाम स्टूडेंट की जगह लिख देती है। अब दूसरी ओर Firly घर पर आती है और अपने पेरेंट्स से थोड़ी बहुत बात कर रही होती है कि तभी उल्फा का कॉल उसको आता है और वो आर्टिकल के बारे में Firly को बताती है, जिस पर वो ध्यान नहीं देती। अब Firly यहाँ पर खाना खाने लगती है, जो कि आज उसको काफी टेस्टी लग रहा था, और उसके पेरेंट्स उससे पूछते हैं कि उसने कब से नॉनवेज खाना शुरू कर दिया, जो कि Firly को अजीब लगता है। और वो खाना देखती है तो असल में वो मीट खा रही होती है और वो तुरंत ही वॉमिटिंग करने जाती है, लेकिन वॉमिटिंग में उसको बड़े बड़े कीड़े दिखाई देते हैं और Firly इससे बहुत ही ज्यादा डर जाती है और उसकी मदर उसको संभालती है। अब अगली सुबह Firly आर्गा के साथ में मीट मार्केट जाती है और वो दोनों एक आदमी से झूठ बोलकर उस अनकॉमन मीट मार्केट के अंदर चले जाते हैं, जहां पर लगभग सारे एनिमल्स का मीट सेल हो रहा था और मासूम डॉग्स और बाकी एनिमल्स को देखकर Firly को दुख होता है। अब एक आदमी एक डॉग को मारने लगता है और Firly ये देखकर बहुत ही दुखी होती है और उस आदमी को रोकती है, बट वो आदमी उस कुत्ते को पीट पीट कर बेरहमी से मार डालता है और Firly को इससे काफी दुख होता है। बट उसको एक विजन आता है जिसमें कि वो उस डॉग के मीट को बड़े शौक से खा रही है और आर्गा उसको होश में लाता है। और अब तक Firly की हालत बहुत खराब हो जाती है और वो वहां से बाहर भाग जाती है। अब अगली सुबह Firly कॉलेज जाती है, जहां पर सभी स्टूडेंट उसके बारे में बात कर रहे थे और उसको खराब नजरों से देख रहे थे, जो Firly को समझ में नहीं आता। और कुछ लड़के उसको छेड़ने लगते हैं जिनसे आर्गा की बहस हो जाती है। योला भी कॉलेज में आती है और वो बहुत खुश थी और Firly की बुराई करने लगती है, जिसके साथ वाली फ्रेंड्स को उसमें से बहुत गंदी स्मेल आने लगती है।
अब आर्गा और Firly को यह पता चल जाता है कि ये स्टोरी योला ने पब्लिश कर दी है और आर्गा गुस्से में योला से मिलने जाता है। अब इधर योला अचानक से ही अपने आप कहीं जाने लगती है और उसके पास आर्गा आता है जो उस पर गुस्सा करता है कि योला ने यह सब क्यों किया। लेकिन यहाँ पर योला को यह दिखाई देता है कि आर्गा उसको सॉसेजेस खाने को दे रहा है और योला उसको खाने लगती है। लेकिन असल में यहाँ पर आर्गा था ही नहीं और योला यहाँ पर सॉसेजेस की जगह अपनी ही उंगलियों को खा रही थी। जी हाँ, अब तभी Firly और आर्गा वहां पर पहुंचते हैं, लेकिन अब तक योला ने अपनी एक उंगली काट कर खा ली थी, जिसे देखकर Firly और भी ज्यादा डर जाती है और परेशान हो जाती है। और जब योला को होश आता है तो उसको हॉस्पिटल लेकर जाया जाता है। योला के हॉस्पिटल जाने के बाद में Firly ओक्टा से मिलने जाती है, जो कि अब काफी ज्यादा डिस्टर्ब थी और बहुत ही ज्यादा डरी हुई थी। अब ओक्टा Firly को यह बताती है कि उस आर्टिकल में असल में सब कुछ सच था, लेकिन उसने खुद के आर्टिकल को अच्छा बनाने के लिए और खुद को अच्छा दिखाने के लिए आर्टिकल के अंदर अपना ही मिर्च मसाला लगा दिया, जिससे कि हुआ ये कि उस स्टूडेंट ने आर्टिकल पब्लिश होने के डर में अबॉर्शन करवा लिया और तब से ही ये सब शुरू हुआ और वो ओल्ड लेडी उसको हॉन्ट करने लगी, जो कि असल में इफरित जिन है। ओक्टा अब डरते हुए वहां से भाग जाती है और Firly को आर्गा का कॉल आता है, जो ये बताता है कि योला पजेस हो गई है और हॉस्पिटल से भाग चुकी है। कुछ ही देर के बाद में Firly, उल्फा और डीना उमी और मैंग के पास होते हैं, जहां पर अब उमी उनको सारी बातें बताती है और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं असली पत्ते। उमी सबको ये बताती है कि ओक्टा, Firly और योला को जिन परेशान कर रहे हैं क्योंकि उन लोगों ने बहुत बुरा पाप किया है जिसको Ghibah बोलते हैं। Ghibah दुनिया का सबसे खतरनाक पाप है, जो कि मर्डर से भी ज्यादा खतरनाक होता है, क्योंकि मर्डर में तो हथियार, नीयत, जगह और वक्त लगता है, जबकि Ghibah कभी भी किसी भी वक्त शुरू हो सकता है। और Ghibah जो होता है वो लोगों के बिलीव पर चोट करता है और लोग एक दूसरे को ही मार देते हैं। इसका बेसिक मतलब होता है चुगली करना, यानी कि अगर आप किसी की पीठ पीछे बुराई करते हैं तो वो Ghibah कहलाता है। खैर अब उन तीनों को इफरित जिन परेशान कर रहा है, जो कि दुनिया का सबसे पुराना जिन है, यानी कि इंसानों से भी पहले का। और अब उन लोगों पर बहुत बड़ी परेशानी है। रात को Firly अपने घर पर इफरित के बारे में अलग अलग आर्टिकल्स पढ़ने लगती है और हम फिर से उसके पास उस उड़ते हुए स्मोक को देख पाते हैं, जो कि उसके अंदर चला जाता है, मतलब कि ये आर्टिकल्स भी एक Ghibah ही हैं। Firly वॉशरूम जाती है, जहां पर पॉट में ब्लैक लिक्विड होता है और वो उबलकर Firly के ऊपर गिर जाता है और Firly खुद को उस मीट मार्केट में पाती है। बेसिकली ये जिन्स इन सभी को इल्यूजन दिखा रहे हैं। Firly अब आगे जाती है और उसको एक डिस्टॉर्टेड चेहरे वाली लेडी हॉन्ट करती है और वो वहां से भागती है और वो अपनी मदर को एक एनिमल केज में कैद पाती है और वो अपनी माँ को बचाने की कोशिश करने लगती है। इधर मैंग के पास रात को ओक्टा आती है, जो बताती है कि Firly की जान खतरे में है और उसको बचा लिया जाए, और मैंग उमी को बुलाने जाने लगता है। और तभी ओक्टा यहाँ पर मैंग के पीछे से आती है, जो कि पजेस होती है और वो मैंग का गला उखाड़ देती है, जिससे कि रियल मैंग की नींद खुल जाती है क्योंकि ये एक नाइटमेयर था।
और सिज्जिन और डेबे मूवीज के अकॉर्डिंग हम सब जानते हैं कि ये जिन्स जो होते हैं वो इसी टाइप के नाइटमेयर्स दिखाते हैं। मैंग तभी उमी को जगाता है और उसको सारी बात बताता है और अब वो Firly के पास जाने लगते हैं। इधर Firly अपनी मॉम को केज से निकाल लेती है जो कि असल में इफ्रित था। तभी Firly की भी नींद खुल जाती है क्योंकि ये भी एक नाइटमेयर ही था। लेकिन तभी उसके पास में अब पजेस हुई योला आ जाती है। अब योला Firly को मारने के लिए उस पर अटैक करती है और Firly खुद को बचाने के लिए भागकर छुप जाती है और आर्गा और रैनो को कॉल कर कर बुलाने लगती है। अब योला यहाँ पर Firly को ढूंढ ही लेती है और उसको मारने ही वाली होती है, लेकिन रैनो यहाँ पर योला को रोकता है जिसको योला काट कर जख्मी कर देती है और रैनो उसको बेहोश कर देता है। अब वो लोग बेहोश योला को लेकर बाहर आते हैं और सब लोग अब तक यहाँ पर आ जाते हैं। अब बेहोश योला को वहां पर लिटाया जाता है और उस जगह पर बहुत सारा स्मोक आने लगता है और सभी लोग बाहर भागते हैं, बट Firly पर इफ्रित अटैक कर देता है। बाहर आने के बाद में सब नोटिस करते हैं कि Firly यहाँ पर है ही नहीं और अंदर जाकर Firly उसको अनकॉन्शियस स्टेट में मिलती है और उमी उसको छूकर देखती है और डर कर बोलती है कि Firly को जिन अपनी दुनिया में ले गए हैं। उमी अब जिन्स की हेल्प लेती है Firly को बचाने के लिए और सारे रूम में हलचल शुरू हो जाती है और उमी सबको प्रेयर्स करने को बोलती है और पोजेशन में जिन्स की दुनिया में चली जाती है क्योंकि उसके पास में शक्तियां थीं। जिन्स की दुनिया में इफ्रित Firly को हॉन्ट कर रहा होता है और उसको एक छोटे से लेक में डुबाने लगता है, बट अब तक उमी वहां पर आ जाती है और उसको अपने साथ बाहर ले जाने लगती है। बट इफ्रित जिन यहाँ पर बहुत पावरफुल था और वो Firly को रोक लेता है और अंदर खींचने लगता है, लेकिन अब Firly भी प्रेयर्स करने लगती है और इफ्रित कमजोर हो जाता है और उमी उसको वापस रियल वर्ल्ड में ले आती है। अब Firly को होश आता है और उन तीनों लड़कियों पर से ये कर्स जा चुका था, यानी कि Ghibah खत्म हो चुका था। मूवी की एंडिंग सीन में Firly और योला एक दूसरे से माफी मांगती हैं और योला ये बताती है कि उस दिन वो सच में बीमार थी और फोटो जो उसने पोस्ट करी थी वो बहुत ही पुरानी थी, यानी कि यहाँ पर मिस कम्युनिकेशन हुआ था और इसलिए ही कहा जाता है कि सब कुछ अज्यूम नहीं करना चाहिए, सामने वाले से बातें कर कर सारी चीज क्लियर कर लेनी चाहिए। खैर अब सब लोग घर पर जाने लगते हैं और Firly, डीना और उल्फा कुछ बातें करते हैं, यानी कि गॉसिपिंग करते हैं और अब उनको डर लगता है कि ये भी Ghibah है और तभी मैंग उनको ये बोलता है कि ये छोटा Ghibah है और प्रेयर्स करने से सब कुछ ठीक हो जाता है और बूम, ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों ये थी Ghibah मूवी की कहानी। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो और कॉन्सेप्ट पसंद आया होगा। मुझे ओवरऑल ये मूवी अच्छी लगी है। बेसिकली Ghibah करने पर इन सभी लोगों को जिन्स ने पजेस किया था और उनको सजा दे रहे थे। और ये सोशल मैसेज वाली जो मूवीज हैं वो आजकल काफी ज्यादा ट्रेंड में हैं। Horror के साथ साथ यहाँ पर एक सोशल मैसेज दिया जाता है। इंडोनेशियन मूवीज के हिसाब से ये काफी अच्छी मूवी बनाई गई है। और अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूँ अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।